हे हेलो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम बात करेंगे ICSI का एक very important announcement, very good news जो ऑल CA, CS, CMA सारे स्टूडेंट्स के लिए plus non CMA student, non CA, non CS students के लिए भी वेरी इंपॉर्टेंट है। Now first of all update बताऊं उससे पहले आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आप सभी यूट्यूब चैनल पर नए हो तो प्लीज चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड जो साइड में बेल आइकन वाला बटन से प्रेस कर देना। Now update start करते हैं स्टूडेंट्स। अपडेट चेक करने के लिए ICSI का ऑफिशियल वेबसाइट पे आना होगा। लेटेस्ट अनाउंसमेंट के सेक्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको एक सेक्शन दिखेगा स्टूडेंट का, जस्ट लाइक स्टूडेंट के सेक्शन पे क्लिक कर देना। थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करोगे यहाँ पे आपको एक अनाउंसमेंट दिखेगा। ICSI ने भी एक अनाउंसमेंट रिलीज किया है। ICSI all in as like ICSI All India online current affairs and GK quiz. याद रहे बहुत यूजफुल है, फ्री सर्टिफिकेट लेने का अपॉर्चुनिटी है ये। चाहे आप सीए हो, सीएमए हो या फिर सीएस हो, आप सभी स्टूडेंट इस इसका बेनिफिट ले सकते हो, plus non CA, CS, CMA students भी। अब ये क्या है, all India current affairs and GK quiz. GK से आप समझ गए होंगे, जनरल नॉलेज रिगार्डिंग हो गए एंड करंट अफेयर्स रिगार्डिंग आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा। ऑनलाइन मोड होगा आपका एग्जाम। यूजीसी रिकग्नाइज, इसको रिकग्नाइज कौन कर रहा है, UGC CS qualification as the equivalent to post graduate and degree. अब यहाँ पे बहुत ध्यान से सुनना, पार्टिसिपेंट फी फ्री है, सीएमए स्टूडेंट हो, सीएस स्टूडेंट हो या फिर सीएस स्टूडेंट हो, सारे स्टूडेंट्स एलिजिबल हो। नो पार्टिसिपेंट फी होगा आपका। एलिजिबिलिटी कैटेगरी की अगर हम बात करें, स्टूडेंट जो क्लास इलेवेंथ में अब परज्यूमिंग कर रहे हैं या फिर क्लास ट्वेल्थ में परज्यूमिंग कर रहे हैं, वो सारे स्टूडेंट्स एलिजिबल है। यहाँ पे देख सकते ग्रेजुएशन, आप किसी भी स्ट्रीम से ग्रेजुएट हो आप एलिजिबल हो। Student of ICSI as like C S W T का हो आप एलिजिबल हो। एक बात रहे, यहाँ पे कुछ स्टूडेंट्स को रिस्ट्रिक्शन है कि आप नहीं एलिजिबल हो। अब वो देख सकते हो, मैक्सिमम आपकी एज लिमिट 25 इयर्स तक ही होना चाहिए। Student of ICSI are not eligible for as like to participate, और ICSI एम्प्लॉय या फिर उसकी फैमिली मेंबर्स में से कोई भी पार्टिसिपेट नहीं कर सकता है। Their words spouse are not eligible. उनके जो भी एज लाइक जो सीएस क्वालिफाइड सीएस है वो पार्टिसिपेट नहीं कर सकते, बट उनके साथ साथ उनकी स्पाउस भी एज लाइक पार्टिसिपेट नहीं कर सकते। अगर आप cs executive या फिर प्रोफेशनल का स्टूडेंट हो तो भी आप एलिजिबल नहीं हो। ओनली कौन एलिजिबल है, सी एस डब्ल्यू टी का स्टूडेंट्स। और कौन एलिजिबल है, class twelfth eleventh pass student presuming कर रहे हो आप, आप सब एलिजिबल हो। अब मैं कैसे बोला सीए और सीएमए स्टूडेंट्स, आप सारे सीएमए या फिर सीए स्टूडेंट ग्रेजुएट होते हैं। अगर आपके माइंड में आ रहा है सर मैं ग्रेजुएट नहीं हूँ, तो ट्वेल्थ के बेस पे आप रजिस्ट्रेशन करवा लो अपना। पार्टिसिपेंट फी जो है फ्री ऑफ कॉस्ट है, एक रुपये भी चार्जेस नहीं दिए जाएंगे। देख सकते हो 16 अगस्त से रजिस्ट्रेशन ऑन हो चुका था, 30 अक्टूबर तक चलेगा। यहाँ पे कुछ राउंड्स होंगे स्टूडेंट्स।
For example preliminary round one November 2024 first नवंबर को कंडक्ट किया जाएगा, सेमीफाइनल राउंड 14 नवंबर को एंड फाइनल राउंड 22 नवंबर को, ट्वेंटी सेकेंड जिसे हम कहते हैं। रजिस्ट्रेशन करने के लिए देख सकते हैं, यहाँ से रजिस्ट्रेशन करना है, किसी को करवाना हुआ तो बता देना। अब फर्स्ट प्राइज फिफ्टी थाउजेंड का रखा गया है, सेकंड प्राइज ट्वेंटी फाइव थाउजेंड का, थर्ड प्राइज जो होगा कैश अवार्ड टेन थाउजेंड का। और भी यहाँ पे special appreciated prize cash award five thousand eight for state UT and toppers, and consolation prize जो होगा cash award one thousand plus TDS applicable होगा यहाँ पे। तो आप सभी इसमें फ्री में प्रोवाइड किया जा रहा है तो पार्टिसिपेट कर सकते हैं आप। पार्टिसिपेट करने का मतलब है कि आपको एक सर्टिफिकेट भी मिल जाएगा अगर आप रैंक आता है आपका या फिर कुछ अच्छा इंक्रीमेंट है आपका, मार्क्स में अच्छा आता है, आप रैंक में आ जाते हो तो आप इसे ऐसा लाइक अचीव कर सकते हो। मे बी अपडेट समझा, कहीं भी कोई भी क्यूरी आए कमेंट सेक्शन में कमेंट करना। रजिस्ट्रेशन के लिए जस्ट लाइक यहाँ से रजिस्ट्रेशन वाले सेक्शन पे क्लिक करके रजिस्टर करना है, ऑल डिटेल्स अपना फिलअप करना है। यहाँ पे देख सकते हो रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हुआ है कब से, सिक्सटीन अक्टूबर लास्ट डेट होगा, सॉरी सिक्सटीन अगस्त से स्टार्ट हुआ, थर्टी अक्टूबर को क्लोज हो जाएगा। अगर आप न्यू कैंडिडेट हो तो न्यू रजिस्ट्रेशन करो और ओनली फॉर रजिस्टर्ड कैंडिडेट यहाँ पे आप लॉग इन करके रजिस्टर कर सकते हो। Have a great day student, wish you all the best. Register करने के लिए अगर आपको ना आए तो पर्सनली मैसेज कर देना।